निज एटीन पर इंट्रव्यू में जेपी नडडा ने वार और साथ कॉंग्रस पर जेपी नडडा ने बड़ा वार ज़ा है इन्हें पसंद नहीं है यह भी कहा तो विपक्षी पार्टियों पर एक एक कर नुशाना भी साधा पूरा इंटर्व्यू आगे आप देखेंगे तो न्यूज 18 पर एक्स्क्लूसिफ इंटर्व्यू बसकी देर में आप देख पाएंगे जहां हर एक सवाल का बेबाकी से जवाब दिया है बीजेपी अध्याक्ष जेपी नड़्डा ने ममता बैनर जी, कॉंग्रस पार्टी, समाचवारी पार्टी, तमाम राश्रीदिक पार्टियों पर उन्होंने अपनी बात की साती चार सो पार के नारे पर भी जब उसे सवाल किया गया तो उस पर भी उन्होंने बेबाकी से जवाब दिया तो कुछी साकेंड बात पूरा इंटर्व्यू आप देख पाएंगे बीजेपी राश्री अध्याक्ष जेपी नड़्डा का एक्स्क्लूसिफ इंटर्व्यू नियूज 18 पर जहां उन्होंने एक एक कर लोकसभा चुनाव से जुड़े हुए तमाम मुद्दे जो विपक् जो कि आप आगे मुखेंगे तो राहूं का तो राहूं का किया ये सिर्फ नारा था या वाकई चार्जपार लाने की प्लैनिंग भी है दुनिया भर में देश भर में फिर एक वार मोदी सर्था ये नारा गूंज रहा अखिलेश जी ने तो एक रिपोर्टर को बोला कि उत्तर प्रदेश में समाज़दी पार्टी और कॉंग्रेस की यही दो लड़कों की जोड़ी की 79 सीड्स आएंगी यही दो लोगों ने फिल्म बनाई थी ना 2017 और फिर वो फ्लॉप हुई थी बुरी तरीके से फ्लॉप मैरे पास जो छोटी बड़ी जमीन है उसको लेकर के बाटने का काम करेंगे लेका दिया गोस्ट वह भी उत्रवाने का काम करेंगे मुस्लिम लीग ने क्या नारा दिया था स्पेशल रिजर्वेशन पाकिस्तान बन गया पाकिस्तान बन गया लेकिन इससे चुना पोलराइज करने का प्रयास नहीं है राम हमारे लिए आस्था का विशें नहीं है बिल्कुल नहीं पर अड़वानी जीन ने तो यातरा निकाल हमारे रिपोर्टर हमारी आंकर ने एक सवाल पूछा एक महिला से उसका जो जवाब था मुझे लगए आपको दिखाना चाहिए माता पिता है माता पिता है मोडी जी मारे भाई भी है करोलो लोग ये महसूस करते हैं नमस्कार विवस मैं हूँ अमीश देवगन और आप देख रहे हैं न्यूज एटीन और न्यूज एटीन पर हम इलेक्शन की मेगा कवरे को लगातार दिखा रहे हैं पूरे देश में हम आपको हर रूबरू कर रहे हैं लेकिन छे चरण का चुनाफ समाप्त हो चुका है लेकिन इस छे चरण के चुनाफ के बाद भारतिय जनता पार्टी आज कहां खड़ी है ये बताने के लिए मेरे साथ मौजूद है भारतिय जंता पार्टी के सार्थी यानि भारतिय अंता पार्टी के राष्टे अधक्ष जगत प्रकाश नडड़ा जी आपका अबिनंदन है न्यूज 18 पर पधान मंत्री मोदी ने कहा चार सो पार जो नारा है वो विपक्ष को फस की प्लैनिंग भी है नहीं भारतिय जंता पार्टी ने ट्रै किया था कि हम लक्ष ले करके चलेंगे और वो लक्ष बड़ा होना चाहिए और लक्ष हम लोगों ने चार सो पार यानि तीन सो सतर के आसपास भारतिय जंता पार्टी की सीटे आएं और बाकी एंडी और हम चार पक्ष इसी बात पर उलज गया कि 400 पार नहीं करेंगे, 400 पार नहीं करेंगे, यानि हम 400 पार लाइक हैं, ये उन्होंने indirectly कमिट कर लिया, और वो हमारी potentiality, हमारा potential 400 पार करने वाला है, और उसको वो debate करते रहें, और उनको ये पता ही नहीं चला, कि उन्होंने ही इस बात को बात कर दिया भारत की जनता में, ये भारतिये जनता पार्टी इतना सामर्फ रखती है कि वो कर भी सकती है, इसलिए उसको वो कारने का प्रयास करते रहें, लेकिन उन्होंने फिर उलज़ा भी दिया, उन्होंने बोला कि ये 400 पार इसलिए चाहिए, कि बीज़े पी को कई सेजेंडे के अर्ट रहेंगे, और हमको उन्होंने को स्पेड अस्पेड लोगों के सामने साथ करना है, लेकिन एक एको सिस्टम ने इसको एक बड़ी खाट पानी भी दी, इको सिस्टम इसी खाट पानी परी तो जिवित है, पिछले 70 साल से, जो एक परिवार को आग कदम में आगे बढ़ रहे हैं और वो तीसरी बार भी प्रधान मंतरी बन रहे हैं। तो बतार बीजेपी के प्रेजिडेंट रावियर देख्ष, क्यो सरकार रिपीट होगी? ऐसा है पहली बार कि भारतिय जनता पार्टी और हमारे नेता सम्मानिय नरेंद्र मोदी जी और उनके नेत्रतुमें हम सत्ता पर बैठ करके भोगने नहीं हैं। हम सत्ता पर बैठ करके लोगों की सिया करने के लिए आए हैं। और लोगों का दुख, दर्द, तकलीफ उसको दूर करने के लिए आए हैं। और प्रदान मंतरी मोदी जी ने पिछले दस वर्ष नहीं, बारा वर्ष कुछ रात के और दस वर्ष यहां के हम जोड लें। दिन रात पल पल एक एक घड़ी उन्होंने जीवन का भारत की जनता की तस्वीर, तकदीर दलने के लिए उनको सशक्ति करन करने के लिए, उनको इंपावर करने के लिए, देश को आगे ले जाने के लिए हर पल लगाया है। तो दोनों के सोच में जनता रहें। हम अपनी गलतियों से सीखने वाले लोग हैं। आपका टेक क्या है। ऐसा है, ये कोई, इन्होंने कोई जमीन और धर्टी से कनेक्टेड लोग नहीं हैं। मैं बहुत जम्मेवारी के साथ कह रहा हूं। ये अपने खुशनमा इनको रखने वाले लोगों के साथ घूमने वाले लोग हैं। और वो इनको गलत फहमी में रखने लोग हैं। और इनमें भी कोई एक मत्ता नहीं हैं। यानि ये कोई अंडर्स्टैंड इस सीरियसनेस विट वाट सीरियसनेस अच्छा ना करें। तो मुंगेरी राल के हर्शीन सबने ये देखते हैं। अकिलेश जी ने तो एक रेपोर्टर को बोला कि उत्तर प्रदेश में समाधवधी पार्टी और कॉंग्रेस की यानि दो लड़कों की जोड़ी की 79 सीर्स आएंगी। एक बनारस उन्होंने बुला उन्होंने कोट अनकोट क्योटो की सीट हो सकता है बीजेपी जीत जाएं। आपको उत्तर प्रदेश की समबर कैसे दिखाई दे रहा है अखिलेश जी को 79 अपना दिखाई दे रहा है हाँ वो ठीक है भारतिये जंता पार्टी 2019 से ज्यादा सीटों से 2024 में उत्तर प्रदेश में आईगी। आप कह रहे हैं कि 63 से ज्यादा सीट है जी बिलकुल जी मैंने प्रदानमंती मोदी का इंटर्व्यू किया तो उन्होंने का कि मोदी का घोर विरोध करके ही विपक्ष चुनाफ जीतना चाता है मानो मोदी का विरोध ही विपक्ष का एक मात्र एजेंडा बन गया है इसे वालूम हैं कि उनके साथ वो टक्ष प्रदे नहीं सकते और भारतिये जनता पार्टी के लिए भी ये बहुत सौभागी की बात है कि हमारे को ऐसी सक्षियता नेता पार्टी में हैं जिनकी जिनका लोहा देश बानता है और दुनिया उनको अनुकरन करती है देखती है समझत में दिन रात बात में करें तो और करेंगे क्या जी मेरा कोई पॉजिटिव एजंडा कभी देश के सामने तो रखा नहीं लेकिन पॉजिटिव एजंडे की आप बात कर रहे हैं लेकिन भारती जनता पार्टी निरंतर पहले राउंड के बाद से दूसरे राउंड से छटे तक बार-बार आरोप लगा रही है कि कॉंग्रेस इंडिया लाइंस इंडी गड़ बंदन जो है वो तुष्टी करण की पॉलिटिक्स को कर रहा है और बहुत सारे आपकी नेताओं के बयान है प्रधानमंत्री मुदी का हिमा अभिश्वा सर्मा का मैं एक एक करके बयान क्य चाप है देखिए विए बात सचा ही है सबसे पहली बात मोदी जी ने इस देश की सेवा जवतार प्रधानमंत्री दस साल और दस साल में उने गाओं गरीब वंचेट पीड़ेट सोशेट दलेट युवा किसान महिला सब की चिंता की और इतने भी प्रोग्राम जितने भी का सबका साथ सबका विखास सबका विश्वास सबका प्रयास बहुत प्रयास से और बहुत अथक प्रयास से मोदी ने देश की पॉलिटी को देश के लोगों को एक समरस्ता में जोडने का काम किया और कभी उन्हों ने नहीं कहा कि प्रधानमंत्री आवास योजना से इतने मु जुला योजना में इतने मुस्लमानों को घर रख दस साल और रिकॉर्ड है सारे देश को एक एक रूप में ला करके उन्होंने सेक्लिर्जम का एक पॉजिटिव उदाहर लेकिए नहीं पूरा उदाहर देखर के पॉजिटिव रूप में इस बात को रखा और उन्होंने इस बात को आगे बढ़ाने का काम किया कॉंग्रेस पार्टी ने अपने मैनिफेस्टों में शडेंतर पूरवक शब्द मेरा सुचा शडेंतर पूरवक चालाकी से फिर से विभाजेन की बुईज को बोने का काम किया हमारा आइडियोलजिकल जगड़ा क्या है जस्टिस टू आल अपीजमेंट टू नन इस इस पॉजिटिव सेक्लरिश उनका नारा क्या है डिविजिन अंड रूल डिवाइड अंड रूल जब सब को सारी चीज़ें मिल रही हैं और हमें उसका बखान भी नहीं कर रहे हमारे प्रदान मंतरी क्यों क्योंकि हम जितना ये चर्चा करेंगे उतना सुसाइटी डिवाइड होती है आपने अपने मैनिफेस्टों में पेरा वन पेरा फाइव पेरा सिक्स में आपने लिखा कि हम माइनरिटी को स्पेशल प्रिट्मेंट देंगे आपने लिखा कि हम एजुकेशन में उनको स्पेशल रिजर्वेशन देंगे आपने लिखा कि हम उनको स्पेशल ट्रीट्मेंट देंगे अगर आप ये लिखते हैं तो बाइनॉरिटी आएगा ही आएगा क्यों? क्योंकि जब हम कह रहे हैं कि देश को एक अधर से देखो जिस्टिस टू आल सब को ये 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 तुम अलग अलग देखने का काम क्यों करते हो लेकिन तुमने किया फिर मोदी जी को याद दिलाना पड़ा कि ये वो लोग हैं जिनका विश्यस डिजाइन है कि इस देश के संसादरों पर पहला भक मुस्लिम का है मैं नहीं कह रहा हूँ डॉक्टर मनमोन सिंग ने कहा है रह एक वार नहीं कहा दो वार कहा है और राहूल गांधी ने वो अपने भाशन में कहा कि माई नहीं इसको हम रिजर्वेशन देंगे 2012 में 2012 में एक बात हुई थी उसको 12 साल बात पिक कर लिया गया प्रधान मंतरी मोदी ने उस करकिया हमारे चैनल ने भी उस बाइट को दिखाया लेकिन मेरा फिर प्रश्ण वही है कि मुस्रिम आरक्षन की बात कॉंग्रेस कह रही है कि हम मुस्रिम आरक्षन की कर रहे मैं आब से पूछना चाहता हूँ जब बाबासा बलट के शमीती के सामने और constituent assembly के सामने जब घंटों discussion करने के बाद पर दिया कि धर्म के आधार पर आरक्षन नहीं होगा मुतर्मा मम्ता धीदी ये backward की list में लिमो को डाल करके backdoor entry करने का जिसका high court ने उसको strike down कर दिया ये क्या अर्थ बताता है लेकिन लाला जिस पर कॉंग्रेस चुप है कि नहीं है तो कॉंग्रेस की सरकार ने आंदर परदेश में चार वार backward के हिस्से को दलितों के हिस्से को मारने का काम किया कि नहीं किया करनाटक में backward का हिस्सा मारा काम किया कि नहीं किया और सिद्धर अबया ठाकी चाती ठोक के बोलता है कि यह हम करेंगे यारे तुम समयदान के खिलाब काम करें आप आप फैक्शल बात कह रहे हैं मैं इस बात से एगरी करता हूं कि यह सब कुछ हुआ लेकिन अगर हम देखें तो क्या आपको लगता है कि कॉंग्रेस पार्टी क्योंकि आप बार-बार मुस्लिम आरक्शन की बीजेपी बात करिए लालु यादव ने बोला कि मुस्लिम आरक्शन होना चाहिए फिर उनने बोला मैंने गलती से ऐसा बोल दिया ता मेरा ऐसा कोई ताट पर रहे नहीं लेकिन बीजेपी मुस्लिम लीग ने क्या नारा दिया था मुस्लिम लीग का नारा क्या था स्पेशल इलेक्टरेट येस स्पेशल रिजर्वेशन पाकिस्तान बन गया मोदी जी ने सब को दिया एक किसी को भी नहीं कहा कि ये घर मेंने मुस्लमान को दिया भारत के नागरिक को दिया कभी नहीं कहा उन्होंने उनका भारत के नागरिक को दिया सोच और शब्द मानसिक्ता को बताते हैं चावल का एक दाना चावल की किसम को बताता है और इसलिए कॉंग्रस पार्टी और इंडी आज लोग ये मोधी जी का विरोध करते करते हैं आज देश का विरोध करने है आपने बंगाल की बात करी, वहाँ पर मुस्लिम आरक्षन, OBC की जातियों में, मुस्लिम जातियां डाल दी, उसको स्ट्राइक डाउन करा गया, लेकिन ममता पर रही है कि हाई कोट के फैस्टले को वो नहीं मानेंगी, मैं क्या कहता हूँ, इसके बिदले सीधे बोलती ना कि म समविधान को नहीं मानूंगी, पर यह क्या समविधान मानने वाले लोगा, यह क्या समविधान मान रहे हैं, जिनकी शब्दावली ऐसी है, आपके खिलाफ कोई कोट का जजज्ज्मेंट चला जाए, आप यह कहते हैं कि yes, we will examine the court judgment and we will take a legal resort, no, you didn't say, that means you do not have any faith, तुमारे पक में कोट का फैसला ना आए, तो को है, जुडिश्यरी को बनाम कर दोगे, ऐसा है पर जब यह फैसला आया, were you shocked, जो कि आप आपको पता था यह, कौन सा, जब हाई कोट का फैसला आया, ऐसा है कि मैंने तो समविधान पढ़ा हुआ है, मुझे तो समविधान मालूम है ना, इ आकवर्ड का फैसलिटी नहीं दे सकते हो, यह फैसलिटी लेने के लिए आपको उस विखोंकी रिजर्वेशन एक पर्टिकलर सामाजिक विवस्ता को ठीक करने के लिए दिया गया है, उसमें आप नहीं आते हो, एक बीजेपी ने आरोप लगाया कि कॉंग्रेस जो है, वो आहुल ने बोला, उन्होंने बोला कि हम ये फिर से देश के रिसोर्स को हम एनालिसिस करेंगे और देश के रिसोर्स को रिडिस्ट्रिब्यूट करेंगे, अब इसका कोई और अर्थ होता हो, इटालियन में कोई और अर्थ होता हो तो मैं नहीं जानता, लेकिन भारत, इंग को हम से here is is करेंगे उसका हूं रिवियू करेंगे एकसरे करेंगे और फिर रम को सुभी डिस्टिबूट करेंगे तुम मेरी चौपति भी देखेंगे टना मेरी जमीने में बहुत और मेरा जो चोटी बड़ी जमीन है उसको लेकर के बाटने का काम करेंगे लेकादी अंगुठी पहनी है वो भी उतरवाने का काम करेंगे लेकिन लेकिन आपने बड़ा दिल्चस्प इसका जवाब दिया एक प्रश्ण मेरे जिवागा दिल्चस्प नहीं जी फैक्च्छल फ मेरे समझ में नहीं आएगा कि बर्डे का केक किसको खिलाएंगे जी मैं राम मंदिर की बात कर लेता हूं प्रधान मंतरी मोदी ने मेरे साथ शाक्षात कार और उन्होंने पहले भी ये बात को बोला लेकिन उसमें बहुत स्प्रूप से बोला कि कॉंग्रस की प्लैनिंग है कि अगर वो सत्ता में आएंगे तो राम मंदिर पर ताला लगाने का काम करेंगे। उन्हों ने ने कॉंग्रस के गांधी परिवार के एडवाइजर की बात को कोट करा। क्या आपको लगता है कि आज कि युक्रस ऐसा बड़ा रिस्क लेगी अगर सत्ता में आके कॉंग्रस लेकिन इसे चुना पोलराइज करने का प्रयास नहीं है आप क्या आप सनातन को गाली दें और आप चुप रहें राम के खिलाफ आप एफिडेविट डालें राम अलपनिक है इसका कोई प्रमान नहीं है इसका वैग्यानिक प्रमान नहीं है और हम चुप रहें यह कैसे होगा हम राम को लाएंगे की नहीं लाएंगे हम राम को लाएंगे की नहीं लाएंगे और फिर लोग बोलते हैं कि जो राम को लाएंगे वो उनको हम लाएंगे तो हम क्या करें इसमें बताइए तो हमारा राम हमारे लिए आस्था का विशे है पॉलिटिक्स का विशे नहीं है बिल्कुल नहीं है पर अड़वानी जीन ने तो यातरा निकाल लिए आप लोगों हमसे प्रशन पूछ रहे हैं कि यह आप राम मंदिर अपरेल में करते तो ज़्यादा अच्छा था अरभी राम का प्राण प्रतिष्ठा ग्रहों के अनुसार और मूरत के अनुसार होता है चुनाओ के डेट के साथ नहीं होता उसका करेक्शन हमारे लिए राम वोट का विशे नहीं है हमारे लिए राम करोडों करोडों लोगों के आस्था का विशे है जी एक सवाल क्योंकि में को चैनल हो गेजनल निजम में मैंने सवाल अडवानी जी से भी पूछा रज जी पूछा गटकरी जी पूछ और यह आप भी आपसे भी कही बार पूछ शुका हूँ यह पोलराइस बीजेपी को बारबार पूछिए फैक्टर क्यों माना जाता है इसा है कि ये बच्चे कॉंग्रेस पार्टी आग से खेलती है हर चुणाओं में जी जब आग से खेलती है और जब जलने लगती है तो फिर बोलती है पॉलराइजेशन हो गया आप मैंने क्या कहा आप बताएए अकलेश जिन्ना को लेए था कि नहीं आया था हर चुणाओं मे लाने वाला कौन है आपने अपने पैरावान फाइव और सिक्स में लिखा नहीं लिखा स्पेशल ट्रीट्मेंट टू माइनॉरिटी इस इस इकीसवी शताबदी में जब हम सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास के साथ चल रहे हैं और सारे देश को एक साथ लिखा करके चल रहे हैं सबके लिए और कभी उसका हम बखार नहीं कर रहे हम सारी पॉलिटी को युनाइट करने का काम कर रहे हैं तो जब आप इस तरीके की डिविजिव फोर्सिस का जो आपका अग्रेजों से आपने जो मंतर सीखा डिवाइड रूल डिविजिव पॉलिटिक्स हर इलक्षन में करते हो और आप माइनॉरिटी वोट को सीख करने का प्रयास करते हो तो आटोमेटिकली मिजॉरिटी वोट कहा जाता है लेकिन लेकिन और ये पॉलराइज कौन करता है बाद बीजिपी अपनी हर रैली में कर रही है राजनाफ जी कर रहे हैं ग्रे मंतरी अमिर्शा कर रहे हैं और राजनाफ जी ने तो ये बोला पीओ के खुदब खुद भारत में शामीश लाएगा तो मतलब अगली सरकार का एजंड़ यही है क्या ऐसा जो एजंड़े हैं लेकिन जो वहां के हालाच चलते रहते हैं उस पर कोई तफसरा हो जाए तो बात अलग है हमारा को उसको एक्सप्रेस किया है लेकिन हाँ भारतीय जन्ता पार्लिमेंट के अंदर हम लोगों ने इस पश्च्रूप में कहा है सियाचिन तक भारत का हमारा है और हम वहां तक की बात करते हैं लेकिन बीजेपी ओनरिकॉर्ड कई बार बोल चुके है कि पी ओके को हम अपना हिस्सा मानते हैं लेकिन फारुक अब्दुल्ला और मनी शंकर एयर को बहुत तकलीफ है, वो कहते हैं कि पाकिस्तान की इज़त करनी चाहिए, उनके पास प्रमाणू बम है. इसलिए लोगों ने आपको घर बैठा दिया ना, क्योंकि आप भारत की रक्षा नहीं कर सके, आप भारत की बातों को ठिक धंक से रखनी सके, आप उनके साथ करते रहे और हजारों लोगों की शाधत देनी पड़ी है, आज मोदी जी की राज में घुस करके पाकिस्तान को पाकिस्तान के पूर मोदी जी ने तो कहा है, ना आके उपर उठा के बात करेंगे ना नीचे जुका के बात करेंगे, आखों में आके मिला के बात करेंगे। होते हैं, होते हैं नहीं होते हैं, और वो तारीफ इस तरीके से करें ताकि आप डिविजिफ फोर्सेस के साथ यहां पर खड़े हैं, उसको आप आगे बढ़ाते चलेंगे। आम आदनी पार्टी की एक राजे सबा सांसद हैं। आम आदनी पार्टी से जब सवाल पूछे गए तो उनने बोला यह सब को बीजपी करवा रही है। मैं एक ही सवाल पूछना चाहता हूँ। जिस दिन लखनों में आप से ये प्रशन पूछा गया तो आप चुपके चुपके भाएं और दाएं और खिसका रहे थे। एक बार अखिलेश को दिया, एक बार संजे सिंग को दिया। आप चुप क्यूं थे। वह विज्यूल निकाल करके आप देखिए। वही उत्तर देखा है कि आपके कर्म बोल रहे थे कि हिम्मत नहीं हो रही थी कि आप इसका जबाब दे सके। तो ऐसे लोग जो सत्ता में आने के बाद लोगों के साथ इस तरीके का दुर वेवार करते हैं। उनकी पोल के लिए खुलती है। क्या आपको लगता है कि ये विशे चुनावी फैक्टर में का। कौन सा। ये अहम आदमी पार्टी के चरितर को बताता है। तो जब क्यारेक्टर को बताता है। इस चित रूप से वो चुनाव में भी लोग उसको देखते ही है। पर अर्विंद के जीवाले आपको पार्बर क्यों करते हैं कि वो हर चीज का ब्लिम भरती जनता पार्टी पर डाल देते हैं। अगर इंडिया अलाइंस की सरकार आ गई तो उनको जेल नहीं जाना पड़ेगा। अगर आपको लगता है कि कोट ने उनको इंटरिम बेल दी है क्या आपको लगता है स्पेशल ट्रीट्मेंट है यह लिश्चित रूप से हम सुप्रीम कोट की इज़त करते हैं और सुप्रीम कोट के जज्ज्मेंट को मानते हैं लेकिन सिर्फ शुनाओं के लिए बाहर निक हैं कि अगर चार्ण को इंडिया लाइंज जीत गया तो ने जेल नहीं जाना फिर उनको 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 बेल मिल जाएगी यानि क्यों को वो किसी सरकार से इंफ्लूंस होता है उनकी कार शेली का तरीका है और गेट लॉस्ट तो वो सोचते हैं कि सब्ता में आते तो हम इनको कह करते हैं हमारे को डिक्टेट हमारे डिक्टेट्स मानों होने तो गट लॉस्ट भारती इंद्धा पार्टी सुप्रीम कोट के जज्जमेंट करती है नटा जी मेरा अगला सवाल है कि एडी सी बेया पर तो आप सारे सवाल जवाब हुए हैं लेकिन एवियम को लेकर भी सवा करना चाहते हैं आप बुरे करम करो और दोश किसी और पर जड़ो आप बताएए एडी ने जितने भी चार्जेस पुलिटिकल लीडर्स पर लें एक भी चार्ज में किसी भी पुलिटिकल लीडर को कोट से कोई रियायत मिली क्या क्या कि चार्ज को किसी कोट ने कहा कि ये ग पर ये प्रश्म खड़ा करना, ये नेरेटिव क्रियेट करना, ये विपक्स का काम है, बुरे करम करो और फिर छुपाने के लिए दूसरों पर दोश करो, ये इनका स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्राक्टिस है, प्रेजर है, एसोपी है ये इनका, अब रही बात EVM की, जीत तो तुम पहलवान हार जाओ, EVM दोशी, ये क्या तरीका है, हमारे हाँ भावत है हिंदी में, नाचना आवे, आंगन टेड़, नाचना आवे, आंगन टेड़ है, और अंग्रेजी में कहते हैं, बैड क्राफ्स्मन ब्राफ्सिस टूल्स, पिछली एक महीने में, इन प्रजूद भी, इनका पुलिटिकल एजेंडा है, कि मोदी जी की क्रेडिबिलिटी पर प्रश्मचिन कैसे खड़ा किया जैसे हैं, ये इनका राजनितिक एजेंडा है, क्यों? क्योंकि उनकी क्रेडिबिलिटी, उनकी तपस्या, उनका कारे करने का तरीका, उसको भारत की जनता ने दिल से अपने साथ आत्म साथ किया है, और उसी ताकत पर दुनिया भर में, देश भर में, फिर एक बार मोदी सरकार, ये नारा गुज रहा है, नतीजों के बाद अगर कुछ कमी रही, तो बतौर बीजेपी राश्ट्रिया आजश्राब का प्लैन B क्या है? इस तरफा लोगों ने मोदी जी को आशिरवाद देने का मन बना लिए, बीजेपी का नंबर क्या है? 400 पार, बीजेपी 2370 प्लस, अभी भी? जी, चलिए, यह आपको लगता है, क्योंकि आप अप्ला 370 कह रहे हैं, तो दूसरी तरफ से उद्धव ठाक रहे हैं, तो आप लोगों को शपत भ्रेंड में बोलाने की बात कर रहे हैं, कह रहे हैं कि मैं प्रधान मंतरी मोदी और हमिश्रा को शपत भ्रेंड का भी से निय कर रहे हैं, पहले गरीबी का गर समझने क्या है, आप गरीबी से आपको क्यों लगता है, राउल गादी को समझते हैं नहीं है, मैं इसलिए लगता है, क्योंकि उनको कोई चीज डेप्ट से समझने की आदत नहीं है, उनका नया नाम करन भी कर दिया, वो पर्ची वाले नेत वो लेफ्टिस्टों का एजेंडा लेकर के चले हुए हैं, पार्टी में कोई बोला नहीं है क्या, आत्मा समाप्त हो गई है क्या, इसी के लिए कॉंग्रेस बनी थी क्या, तो ये कॉंग्रेस तो हाईजक्ड है, तो और उनको ये पर्चीया कौन दे रहा है, कौन से एजें ओध्यू के आत्माने चलेवन करेक्ड है, तो अधिन के बारे में पर्च्छन किया, प्रोशर मीडिया उनको क्या प्रोचेरन दे सकती है, लेकिन बात बहुत स्पस्थ है, कि आप एज़ सी यू केनोट इंप्रूज़्ट मैं आप से बात इंप्रूज़ कांटेंट, मैं आ अगर इंट्रिव्यू करने के लिए राजी होंगे तो जरूर उनका भी खरेंगे तो लेवल प्लेंग कहां है special field है उनके लिए हम आप हमको जब बोलते हैं मैं इंट्रिव्यू के लिए त्यार हो जाता हूं यह तो वो शाही खांदान से हैं जो सिर्फ बोलेंगे बोलेंगे तुनेंगे नहीं पदार मंतिर ने तो पचास से ज्यादा इंट्रिव्यू कर दी लेक्शन के अदर लेकिन मैं आपके राज्ये पर आता हूं बाचल प्रदेश में वहां पर चार लोग सभा सीटे हैं आपको तो पूरा देश आप लोग उसके भी पीछे पड़ गए हम पीछे नहीं पड़ें जी देखिए बड़े संपल सी बात है आप सोचिए जी कि आपके छे डायक आपके विरोध में वोट डाल देते हैं कभी कॉंग्रेस ने इसका अनैलिसिस किया कि मुख्यमंतरी कर क्या रहे हैं अभी शेक आप के बीच में भाइयों में जगड़ा है और भाइयों के में कुछ और हैं कि आपको पता नहीं चलता है आप 2014 में भी आई है 2019 में भी आई है 2024 में विक्रमा दिते सिंग ने बोला कि जिस मंदिर में गई उस मंदिर को धोना पड़ेगा एक बड़ा में पले-बले हैं बड़े हैं तो इस तरीके के लोग बोल सकते हैं मैं नंबर की बात करूंगा आपके साथ प्रदेश का नंबर आप बता चुके हैं कि बीजेपी पिटली बारे से जादा इंप्रूव करेंगी बंगाल में आपको क्या दिख रहा है मुझे बहुत ब्राइट करेगा डबल डिजिट क्रोस करेगा तेलंगाना में और हम आंद्र प्रदेश में चे में से चार जीतेंगा और हम स्वीप करेंगे लोग समा में अगला स्वाइंस के साथ और दक्षिन भारत के अंदर आपको करनाट का तमिलाडू कैसा दिखाई दे रहा है तालन लाडू म केरला में किती सीट को आख लिए तो मैं नहीं कहता हूं लेकिन हम आपके पास नंबर कुस्ता कोई तो तीन सीटेंगे और तीन-चार सीटें हम से अधिक हम तमिलाडू में ले आएंगे तो आप अगर नॉर्दर इंडिया में आपकी सीट कम होंगी तो यहां आपकी और नॉर्थ में हमारी सीट कम नहीं हो रही है जी जी आप मुझे ऐसा मत समझे कि हम यह सीट मेंटेन करते हुए हम इसको जी बीजेपी धारा तीनसों सत्तर हटा चुकी है राम मंदिर बना चुकी है तिरी सिरी टर्म में बड़ा एजंडा क्या हुआ यह हम लोगोंने मेनि मिजे और बिजेपी के राश्ट्रे अध्रक्ष रह लिए देश के हेल्थ मिनिर लिए तो तीसरी टर्म में नरेंद मोधी की सरकार में आपका रोल क्या होगा ऐसा है मैं कारकरता के रूप में ही तीनों काम किया, जब भी काम किया कारकरता के रूप में, मैं मंत्री था, मुझे कहा गया कि पार्टी के आप यहां आईए, मैं यहां दिल लिया गया, इसलिए पार्टी को मैंने, मैं समर्पित कारकरता हूं, जो मुझे जिम्मेवारी दी आएगी और वो जिम्मवारी पद से नहीं जूड़ी होती है कल अध्यक्ष नहीं रहूँगा लेकिन पार्टी के लिए मैं इसी तरीके से दिन रात काम करने अगला सवाल मैं नहीं पूछूंगा ये एक हमारे रिपोटर हमारी आंकर ने एक सवाल पूछा एक महिला से उसका जवाब था मुझे लगा यह आपको दिखाना चाहिए यूपी में उनका इपोड़ दिया ने यह तो बताना नहीं हो ने अपना पिता है माता माता पिता है मोधी जी आरे भाई भी है वह एक है क्यों लग रहा है ने अमारे को उठाया अच्छा नोने उठाया तो वही इनक हमारी पुझे बेहन बोल रही है यह भारत के करोणों लोगों के घर की कहानी है करोणों लोग यह महसूस करते हैं कि उनके दुख दर्द को उनकी तकलीफ को उनकी उनको एमपावर करने का सशक्ति करन करने का काम प्रधान मंतरी मोधी जी ने किया है और इसलिए मैं कहता कि मोधी जी ने समाज के दर्द को समझ करके उनको उनकी सेवा में हर पल पिछले दस साल बतौर प्रदान मंतरी लगाए है और इसी कारण से आज इस तरीके से हमारी माताएं बेहनों का करोड़ों माताओं का आशिरवाद बिल रहा है प्रदान मंतरी मोधी का अपना माताओं अपना भावक मान रही है ये बहुत बड़ा इमोशन लेकिन मेरा आखरी रैपिट फायर तीन सवाल होंगे और चानल जून के बाद ज्यादा चर्चा किसकी होगी राहुल गांदी की या एवियम की ऐसा है कि वो एवियम की चर्चा करेंगे और चर्चा करने वाले राहुल गांदी होंगे बीजेपी की बड़ी चनाती है ममता बेनर जी ए अरविंद केजरीवाल ऐसा है ये सब एक बराबर है इसलिए हमारे लिए जो देश को कमजोर करने वाली ताक्ते हैं उनमें ये शाम पूरा करता हूँ और पार्टी में हमेशा में काम करता हूँ सरकार में रहा हूँ तब भी में पार्टी का काम करता रहा हूँ ची चलिए चुनावों के बीच आपने अपने इतना समय दिया आपका बड़ा है इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद आप हमारे सा ज का जवाब दिया जो दिश्की जंता आप से शायद जानना चाहती है बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद आपका अभी ची इस बहाने मुलाकात हुई चुनाओ के दरान बहुत अच्छा लगा धन्यवाद